Hello friends, I am Santosh sir. आज के इसमें लेसन में हम देखने वाले हैं कि अक्सर लोग कितनी गलती करते हैं spoken English में। देखिए, मैं आपके सामने एक सेंटेंस लिखता हूँ, आप ही मुझे बताइए बताइए whether this sentence is correct और नॉट. मैं लिखता हूँ बोर्ड पर, I know, I know what is your name. बताइए सेंटेंस सही है, है या गलत है? मैक्सिमम आंसर आएंगे आपको 95% प्लस लोगों के आंसर आएंगे ये सेंटेंस करेक्ट है, पर ये सेंटेंस गलत है। अगर ये सेंटेंस सही होता तो यहाँ पर पहली बात तो क्वेश्चन मार्क लगता, क्योंकि डब्ल्यू एच क्वेश्चन जितने भी है उसमें हम क्या करते हैं, क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। और ये सेंटेंस क्यों गलत है मैं आपको बताता हूँ, और सही क्या है ये बता, ये, ये लिखता हूँ यहाँ पर। I know what your name is. यहाँ पर यह जो व्हाट यूज़ किया है, this is, this is used as relative pronoun. This is used as relative pronoun. Interrogative pronoun अगर हम यूज़ करते तो आखिरी में क्वेश्चन मार्क भी आता, लेकिन दिखने में कितना सही दिखता है, कोई गलती दिखती नहीं हमें इसमें। तो ये आप कभी भी ख्याल में रखिएगा, किसी की सेंटेंस के बीच में एक तो डब्ल्यू एच एच प्रोनाउन और how and that, ये अगर सेंटेंस के बीच में आते हैं तो समझ लेना कि it is used as relative pronoun. ठीक है ना? मैं समझता हूँ को आपको ये कंसेप्ट समझ में आया होगा। ऐसे ही हम बहुत सारे कंसेप्ट आने वाले हमारे वीडियो में देखने वाले हैं। तो if you are watching this video first time, please subscribe my channel and hit like button, also press bell icon. Thank you very much for watching this video.